बात था आपका सेल में किसका? प्रोकैरियोट और यूकैरियोटिक सेल था। प्रोकैरियोटिक सेल के बारे में आपको बताए थे कि वैसे सेल को प्रोकैरियोटिक सेल कहते हैं जिसमें मेम्ब्रेन बाउंडेड सेल ऑर्गेनेल्स नहीं होता। और उसी में कुछ बैक्टीरिया का बात किए थे, आर्की बैक्टीरिया का बात भी करेंगे आगे। फ़िलहाल यहाँ पर जो है ना हम आपको एक आ, किसी बैक्टीरिया के अंदर या प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर क्या क्या होता है मटेरियल वो दिखाना चाह रहे थे। आपको बताए थे केवल एक कंपार्टमेंट होता है और उस कंपार्टमेंट में जो है सो सारे के सारे जो है इसके स्ट्रक्चर्स या कंपोनेंट्स घिरे होते हैं। अर्थात सिंगल इन्वेलप का ये आपका क्या होता है, सेल होता है या रचना होता है। अब इसमें आगे का जो बात करते हैं हम, वो बात ये था कि अभी जो है वर्तमान में आपको साइटोलॉजी जो इसका दिखाए थे उसमें बताए थे न्यूक्लियोइड होता है, राइबोसोम होता है, और तो और राइबोसोम इसका सेवेंटी एस होता है, कुछ एक बैक्टीरिया में आपका प्लाज्मिड पाया जाता है, और सेल इंक्लूजन्स था जो आपका इकट्ठा मटेरियल्स था कुछ, है ना, स्टोरेज मटेरियल्स थे, उसको दिखाए थे पीछे। उनके अलावे कुछ एक आपका जो बैक्टीरिया होता है उसमें क्या देखा जाता है, जो फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया होता है उसमें क्या देखा जाता है कि उसके साइटोप्लाज्म में वैक्यूल्स पाए जाते हैं। सामान्य रूप से बैक्टीरिया में वैक्यूल्स नहीं होता है। हम्म अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि बैक्टीरिया में वैक्यूल होता है क्या, तो आप बताओगे नहीं, बैक्टीरिया में वैक्यूल नहीं होता है। लेकिन कुछ फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया जैसे कि साइनोबैक्टीरिया है, उसमें क्या देखा जाता है, देखिए ये सतह पर ये पूरा आपको ग्रीन जैसा नजर आ रहा होगा वाटर के सतह पर, सरफेस पे। ये जो वाटर के सरफेस पे ग्रीन जो रचना नजर आ रहा है आपको, घास जैसा कुछ नजर आ रहा है पानी के सतह पर, ये आपका साइनोबैक्टीरिया है। ये साइनोबैक्टीरिया जो है इसको जब हम इलेबोरेट करके दिखा रहे हैं, माइक्रोस्कोप के अंदर दिखा रहे हैं, तो क्या दिखा रहे हैं आपको, देखो इसमें वैक्यूल्स है इसके साइटोप्लाज्म में। आपके दिमाग में आया होगा या आएगा कि जब प्रोकैरियोट्स में वैक्यूल नहीं होता है तो इसमें वैक्यूल क्यों होता है, ये एक तरह से अपवाद है। होता क्या है कि अगर इसमें वैक्यूल नहीं होता तो ये पानी के निचले सतह पर चला जाता है, ये पानी में नीचे चला जाता, और डीप में अगर चला जाता तो इसको लाइट का कमी हो जाता है। तो ये अपने आप को वाटर के सरफेस पर बनाए रखने के लिए, हाँ फ्लोटेशन के लिए अपने साइटोप्लाज्म में वैक्यूल्स को बना लेता है या वैक्यूल रखता है। वैक्यूल के कारण इसमें क्या होता है, फ्लोटेशन होता है और ये आराम से तैरता रहता है वाटर के सरफेस पे। तो फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया में आ, जैसे कि साइनोबैक्टीरिया है, उसमें एक और सेल ऑर्गेनेल्स पाया जाता है जिसका नाम है क्या, तो आपका वैक्यूल, हाँ गैस वैक्यूल पाया जाता है इसमें। अब हम प्रोकैरियोटिक सेल में हम अंदर प्रवेश करते हैं। तो प्रोकैरियोटिक सेल में अगर हम अंदर प्रवेश करें तो देखो उसका जो सेल के ऊपर में रचना था उसका नाम था सेल इन्वेलप। समानतः तीन लेयर का बना होता है। मोस्ट ऑफ द जो आपका प्रोकैरियोट्स होता है उसमें दो ही लेयर होता है, सेल मेम्ब्रेन और सेल वॉल। लेकिन कुछ एक आपके बैक्टीरियाज होते हैं जिसपे स्लाइम, जिसमें जो है ना आपका कैप्सूल पाया जाता है जो कि ग्लाइको कैलिक्स का बना होता है। तो इसको हम आगे देखेंगे, लेकिन हम थोड़ा सा इसमें देख लो, शुरू करते हैं सबसे पहले सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो अब हम अभी शुरू कर देते सेल मेम्ब्रेन और प्लाज्मा मेम्ब्रेन का। यही यहाँ पर हमको कोई प्रोकैरियोटिक सेल कहेगा तो आपके दिमाग में क्या आ जाना चाहिए, वैसा आपका जो है ना सेल सिस्टम जि, जिसमें केवल एक ही इन्वेलप होता है, मतलब एक ही कवर होता है, अंदर में और ज्यादा जो है ना वो कवर या मेम्ब्रेन नहीं होता है। इसलिए यहाँ पर लिखे हैं one envelope system cell, that is वैसा सेल जिसमें मेम्ब्रेन बाउंडेड कोई सेल ऑर्गेनेल्स साइटोप्लाज्म में नहीं होता है। इसमें जो सबसे पहला हम लोगों को जानना है वो है सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो प्रोकैरियोटिक सेल में सेल मेम्ब्रेन का या प्लाज्मा मेम्ब्रेन का, ये प्रोटोप्लाज्म का सबसे बाहर का लेयर होता है, मतलब प्रोटोप्लाज्म का कवरिंग लेयर होता है या बाउंड्री वॉल होता है। किसका बाउंड्री होता है, किसका, प्रोटोप्लाज्म का। इसलिए इसको हम बोलते हैं कि ये डिफाइनिंग बाउंड्री होता है साइटोप्लाज्म का, मतलब ये जहां खत्म होता है उसके अंदर में साइटोप्लाज्म होता है, बाहर में साइटोप्लाज्म नहीं होता है। तो ये डिफाइनिंग बाउंड्री होता है किसी भी सेल के साइटोप्लाज्म या प्रोटोप्लाज्म का। इसका जो केमिकल नेचर होता है, इस, इसकी जो इसमें जो आपका केमिकल कंपाउंड्स होते हैं वो आपके दो प्रकार के होते हैं, फास्फोलिपिड और प्रोटीन होते हैं। चाहे यूकैरियोट्स हो चाहे प्रोकैरियोट्स हो, किसी का भी सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन का बात करेंगे तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल मेम्ब्रेन किसका बना होता है, फास्फोलिपिड और प्रोटीन का बना होता है। ये सेलेक्टिवली परमिएबल होता है या सेमी परमिएबल होता है। सेलेक्टिवली परमिएबल इसलिए कह रहे हैं कि कुछ पदार्थों को ये जाने देता है और कुछ पदार्थों को जाने आने या अपने से पार होने नहीं देता है। मतलब खुद ये ये मेम्ब्रेन है तो इससे कुछ पदार्थ पार हो पाएंगे और कुछ मटेरियल्स या पदार्थ पार नहीं हो पाता है, इसलिए इसको बोलते हैं सेलेक्टिवली परमिएबल, चुन के पार करना। और सेमी परमिएबल भी इसी कारण से बोलते हैं। सेलेक्टिवली परमिएबल जो है ना वो एक्टिव प्रोसेस है, जबकि सेमी परमिएबल जो होता है वो पैसिव प्रोसेस है। सेमी परमिएबल का मतलब कुछ अपने से पार हो जा रहा है, कुछ पार नहीं हो रहा है। सेलेक्टिवली परमिएबल का मतलब चुन के वो जिसको चाहेगा उसको लेगा, जिसको नहीं चाहेगा उसको नहीं लेगा। ये सेलेक्टिवली परमिएबल का बात हो गया, ठीक है। तो सेमी परमिएबल और सेलेक्टिवली परमिएबल में दिक्कत नहीं होना चाहिए आपको।
अब हम यहाँ पर एक बात और लिख रहे हैं, इसका स्ट्रक्चर यहाँ नहीं पढ़ाएँगे, इसका स्ट्रक्चर जो है ना हम यूकैरियोट्स में पढ़ेंगे। यूकैरियोट्स का जब सेल पढ़ेंगे तो वहाँ पर इसका स्ट्रक्चर देख लेंगे। इसका स्ट्रक्चर जो होता है वो आपका सिमिलर होता है यूकैरियोटिक सेल के जैसा, जैसा यूकैरियोटिक सेल्स का होता है वैसा ही यहाँ पर इसका भी स्ट्रक्चर होता है। थोड़ा सा हम एक नोट का बात करते हैं, थोड़ा नोट में आ जाते हैं। परमिएबल क्या है, सेमी परमिएबल क्या है, सेलेक्टिवली परमिएबल क्या है, इम्परमिएबल क्या है, दिमाग में आ जाना चाहिए। देखिए परमिएबल कब बोलेंगे, जब किसी भी मेम्ब्रेन या रचना से आराम से पार हो जाए तब उसको क्या बोलेंगे, परमिएबल। ठीक है, अब पार होने के लिए यहाँ पर आपके मन में आ सकता है कि क्या सर चैनल होता है क्या, तो हाँ चैनल होगा, है ना, चैनल होगा, रास्ता होगा, उस रास्ता से पार करता है वो, ठीक है, चैनल से पार करता है। ध्यान रखिएगा, चैनल्स हैं और चैनल्स के थ्रू जो है ना वो क्या कर रहा है, पार हो रहा है। तो ये हो गया परमिएबल। सेमी परमिएबल क्या कब बोलेंगे, जब ये इसमें भी आपका चैनल से पार होगा, लेकिन चैनल से जो पार होगा वो आपका केवल और केवल सॉल्वेंट पार होगा, सॉल्वेंट पार होगा, सब पार नहीं होगा। कोई कोई सॉल्वेंट जो है ना वो केवल पार होगा, सॉल्यूट पार नहीं होगा। किसी भी मेम्ब्रेन से अगर केवल सॉल्वेंट पार हो, सॉल्यूट पार नहीं हो, तो उस मेम्ब्रेन को या उस आपका लेयर को हम क्या कहते हैं, सेमी परमिएबल लेयर कहते हैं। सेलेक्टिवली परमिएबल किसको बोलते हैं, इसमें भी चैनल है, इसमें भी चैनल्स हैं, लेकिन चैनल से कोई पार नहीं हो पाएगा। जितना जिसको पार होना है वो रिक्वायरमेंट के आधार पर होगा। ये जो मेम्ब्रेन है ना वो चाहेगा तभी पार हो सकता है, तब बोलेंगे हम क्या, सेलेक्टिवली परमेबल पार हो सकता है, लेकिन कब, जो आपको ज, जिसको उसको लेने का मन हो, माने जिसको वो चाहेगा कि हम पार करें वही पार हो सकता है, सब पार नहीं हो सकता है। और ये जो आपका एक जो है इम्परमेबल है, इम्परमेबल किसको बोलेंगे, जिससे कोई भी पार ना हो सके, चाहे सॉल्वेंट हो चाहे सॉल्यूट हो, नो पैसेज है ना, नो पैसेज हो, कोई नहीं पार हो सके, तब इसको हम बोलेंगे इम्परमेबल। हो गया। तो सेलेक्टिवली परमेबल में इच्छा अनुसार पार करेगा कोई लेयर या मेम्ब्रेन, और सेमी परमेबल में आपका जो है ना पार होगा, लेकिन कौन पार होगा? सिर्फ सॉल्वेंट, सॉल्यूट पार नहीं होगा। लेकिन अगर हम बात करें परमिएबल का तो कोई भी आराम से पार हो जाता है, उसको बोलेंगे परमिएबल। तो सेल मेम्ब्रेन जो होता है या तो सेमी परमिएबल उसको बोलो या सेलेक्टिवली परमिएबल बोलो। सेमी परमिएबल इसलिए बोल रहे हैं कि उससे सॉल्वेंट आराम से पार कर जाता है, सॉल्यूट पार नहीं होता, ठीक है। और सेलेक्टिवली परमिएबल इसलिए बोल रहे हैं कि वो क्या करता है, इच्छा अनुसार उसको पार करता है अपने प्रोटीन के मदद से। जैसे अब क्यों ऐसा काम करता है वो हम आगे बताएंगे, यहाँ पर इसको हम अलग से क्लियर करेंगे। तो अभी हम आगे बढ़ते, ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। फिर से एग्जाम्पल यहाँ पर दे दिए हैं नोट में कि एग्जाम्पल जो है ना उसका कौन कौन है भाई, वो जो अभी हम बताए तीनों का, तो उसमें प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होता है वो सेमी परमिएबल या सिलेक्टिवली परमिएबल होता है। समानता प्लाज्मा मेम्ब्रेन में आपका दो चीज जो है ना वो होता है प्रमुख रूप से, एक तो उसमें फॉस्फोलिपिड होता है और फॉस्फोलिपिड लेयर के कारण वो सेमी परमिएबल जैसा काम करता है, क्योंकि ये नॉन पोलर जो होते हैं उन्हीं को पार होने देता है, ठीक है। नॉन पोलर जो सबस्टांस होते हैं, मतलब जिन पे चार्ज नहीं होता है, उनको पार होने देता है कौन, फॉस्फोलिपिड लेयर्स। लेकिन जो प्रोटीन चैनल होता है वो आपका चार्ज पार्टिकल्स को, जैसे वाटर, वाटर है, हाँ, जैसे साल्ट्स है, आयंस है, आयंस है ना, Na plus, K plus, C A plus plus, या फिर ग्लूकोज वगैरह है, उसको आराम से पार होने देता है। तो जो चार्ज पार्टिकल्स होते हैं उनको आराम से ये पार करता है कौन, सिलेक्टिवली परमिएबल क्षेत्र से कौन, प्रोटीन। जबकि जो सेमी परमिएबल जैसा काम करता है वो कौन करता है, फॉस्फोलिपिड लेयर्स। वो आपका केवल जो है ना फैटी, जो आपके फैटी जो सबस्टांस होते हैं या वैसे सबस्टांस जो वाटर के हाइड्रोफोबिक होते हैं उनको आराम से पार कर देता है, जिन पे चार्ज नहीं होता है उनको आराम से पार कर देता है। ग्लूकोज को, आयंस को, इन सबको पार होने, वाटर को, इन सबको पार होने नहीं देता है। तो अब हम आगे बढ़ते, इसका जो डिटेल स्ट्रक्चर है सेल मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन का, वो हम यूकैरियोट का जब सेल मेम्ब्रेन पढ़ेंगे तो वहां पर डिटेल से आपको दिखा देंगे, वहीं पर आपको फ्लूइड मोजाइक मॉडल देकर उसको समझा देंगे। अब हम बात करते हैं सेल वॉल का। सेल वॉल में सबसे पहला बात तो यह दिमाग में आ जाना चाहिए कि नॉन लिविंग होता है, आउटर मोस्ट लेयर होता है, सॉरी आउटर लेयर होता है किसके, सेल मेम्ब्रेन से बाहर होता है, और ये परमिएबल होता है।
अभी परमिएबल और इम्परमिएबल सबका बात किए थे। नेक्स्ट पार्ट जो होता है, इसका जो केमिकल नेचर का अगर हम बात करें तो इसका केमिकल नेचर होता है पेप्टिडोग्लाइकन। पेप्टिडोग्लाइकन क्या है वो हम आगे देखेंगे। अर्थात ये सेलुलोज का बना हुआ नहीं होता है, जैसा कि हम देखेंगे या देखते हैं किसमें, प्लांट सेल में। प्लांट सेल का जो सेल वाल होता है वो सेलुलोजिक होता है, वो आपका सेलुलोज का बना होता है, ठीक है। अब हम इसको थोड़ा सा पेप्टिडोग्लाइकन को थोड़ा सा इसको तोड़ना चाहेंगे कि पेप्टिडोग्लाइकन है क्या। तो पेप्टिडोग्लाइकन में दो शब्द आता है, दो शब्द से बना है, एक पेप्टाइड, पेप्टाइड, और पेप्टाइड हम लोग बोलते हैं किसको, chain of amino acids. Amino acid के पॉलीमर को या चेन को, चेन बोलो या इसको पॉलीमर बोल सकते हो, ठीक है। तो चेन ऑफ अमीनो एसिड या polymer of amino acid is called peptide, ठीक है। और ग्लाइकन किसको कहते हैं, दूसरा शब्द इसमें है ग्लाइकन, ठीक है। इसको हम ऐसे कर लें, है आया है एक, हाँ ग्लाइकन है। तो पेप्टाइड का मतलब क्या है, अमीनो एसिड का पॉलीमर या चेन ऑफ अमीनो एसिड। जबकि ग्लाइकन है, ग्लाइकन जब भी आएगा तो आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि ग्लाइकन का मतलब होता है शुगर। शुगर जहां भी लिखा हुआ आएगा ये आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि ग्लाइकन का मतलब होता है शुगर। अब ये जो शुगर होता है दो रूप में यहाँ पाया जाता है, एक है नाग के रूप में और एक है नाम के रूप में। दो शॉर्ट फॉर्म है, नाग और नाम। नाग नाम है ना। नाग का मतलब होता है एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन, ठीक है, एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन, मीन देख रहे थे हम कि वहां पर आया कि नहीं, आ जाएगा। और इसका मतलब है एन एसिटाइल म्यूरामिक एसिड, ये दो अलग अलग अमीनो एसिड हैं। नाग और नाम क्या है? अमीनो एसिड है, जो कि क्या करता है? वो आपका आपस में जुड़ता जाता है और जुड़कर आप पेप्टिडोग्लाइकन का निर्माण के लिए ग्लाइकन चेन बनाता है, चेन ऑफ़ ग्लाइकन बनाता है, माने शुगर चेन बनाता है। तो फिर से हम बोल रहे हैं, जो आपका सेलुलो सेल वाल जो होता है किसका? बैक्टीरिया का, वो आपका किसका बना होता है? पेप्टिडोग्लाइकन का। अब आपके मन में आएगा पेप्टिडोग्लाइकन से क्या मतलब है? तो पेप्टिडोग्लाइकन का मतलब है यहाँ पर कि वो आपका नॉन सेलुलोजिक है और दो चीज का बना हुआ है। पहला है पेप्टाइड का और दूसरा है आपका ग्लाइकन का। तो पेप्टाइड शब्द क्या है? अमीनो एसिड के चेन को हम या पॉलीमर को हम पेप्टाइड कहते हैं, जबकि ग्लाइकन जो होता है वो आपका शुगर चेन होता है। ठीक है, शुगर चेन को ही हम ग्लाइकन कहते हैं। ग्लाइकन दो, यहाँ पर जो ग्लाइकन है पेप्टिडोग्लाइकन का, वो दो आपका अमीनो एसिड के जुड़ने से बना होता है। सॉरी, अमीनो एसिड बोल रहे हैं बार बार। दो जो है ना शुगर का बना, बना होता है, दो तरह के शुगर होते हैं जो आपस में जुड़कर इसका निर्माण करते हैं। अमीनो एसिड नहीं, अमीनो एसिड तो हो जाएगा पेप्टाइड में, ध्यान रखना है। ठीक है, जब भी शुगर का बात करेंगे तो उसमें आपका क्या हो जाएगा, ग्लूकोज का बात है। एक तरह का जो है ना वो आपका शुगर मॉलिक्यूल है जिस, जिस, जिसका चेन है कौन, ग्लाइकन। तो ग्लाइकन जो होता है वो आपका उसमें दो प्रकार के शुगर्स हैं, एक नाग है और एक नाम। नाग और नाम अल्टरनेट रूप में एक के बाद एक सजे होते हैं। नाग का पूरा नाम है एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन, जबकि नाम का है पूरा नाम एन एसिटाइल म्यूरामिक एसिड। तो हो सकता है हम जो है ना वो बिजली के प्रॉब्लम में आपको बता दिए होंगे ऐसा कि ग्लाइकन में जो है ना अमीनो एसिड है, गड़बड़ है, है ना। ग्लाइकन जो है शुगर चेन है और शुगर चेन में हमेशा शुगर मॉलिक्यूल होगा, ध्यान रखिएगा। और दो प्रकार के शुगर मॉलिक्यूल्स हैं इसमें, ग्लाइकन में, इसके ग्लाइकन में, पेप्टिडोग्लाइकन में। जबकि पेप्टाइड चेन जो है वो आपका अमीनो एसिड के चेन को या पॉलीमर को बोलते हैं। जब ढेर सारा अमीनो एसिड एक दूसरे के साथ जुड़कर एक चेन बनाता है, एक धागा जैसा रचना बनाता है, थ्रेड लाइक पॉलीमर बनाता है, उसको कहते हैं पॉलीपेप्टाइड्स या पेप्टाइड्स। ठीक है, तो अब हम आगे बढ़ते। तो स्क्रीन है, स्क्रीन पर, स्क्रीन पर आपको जो है ना वो एक फिगर नजर आ रहा होगा और ये फिगर है आपका किसका, पेप्टिडोग्लाइकन का। पेप्टिडोग्लाइकन में आप देख रहे होंगे कुछ चेन है, है ना। अब इसको हम थोड़ा सा आपको बता दे रहे हैं, जरा सा समझ लीजिए। देखिए इसमें आप देख रहे होंगे दो प्रकार का जो है ना आपको गेंद जैसा कुछ रचना नजर आ रहा है, एक नीला है और एक जो है ना थोड़ा कम है, है ना, आसमानी है।
तो ये जो है आपका देख रहे होंगे, ये जो आपका नीला वाला जैसा है ना, वो है एन एसिटाइल म्यूरामिक एसिड। ये है क्या, एक तरह का शुगर मॉलिक्यूल है। हाँ, इसका शॉर्ट नाम क्या, शॉर्ट फॉर्म क्या है, नाम है ना। उसके बाद देखिए एक आप दो अलग अलग कलर का नजर आ रहा होगा यहाँ पर, और सब देखिए चेन बनाए हुए हैं, है ना, एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ है चेन के रूप में। ये ग्लाइकन चेन हो गया, है ना, ये जो आपका है ग्लाइकन चेन है। और ग्लाइकन चेन भी देखिए आपस में जुड़ा हुआ है यहाँ पर, वो रस्सी जैसा रचना कुछ आपको नजर आ रहा होगा, उससे जुड़ा हुआ है। तो ये आपका जो, ये जो बॉल जैसा जो नजर आ रहा है, ये आपका नाम और नाग है। देखिए एक के बाद एक अल्टरनेट रूप में है, नाम नाग नाम नाग नाम नाग, ऐसे करके एक के बाद एक अल्टरनेट रूप में सजा होता है ग्लाइकन चेन में। तो ये आपको हम पेप्टिडोग्लाइकन में ग्लाइकन चेन दिखा रहे थे। थोड़ा सा उसका जो है ना स्ट्रक्चर भी आपका यहाँ पर बना हुआ है कि नाम और नाग में क्या अंतर है, दोनों का स्ट्रक्चर कैसा होता है, वो फिगर आपको यहाँ पर है, आप उसको देख लेंगे। अब आगे बढ़ते हैं, नाम और नाग तो आपको हम बता ही दिए एक के बाद एक अल्टरनेट रूप में है, लेकिन ये पेप्टिडोग्लाइकन में है, ध्यान रखिएगा। लेकिन इसके अलावा जो बीच में रस्सीनुमा रचना है उसका नाम क्या है, पेप्टाइड चेन। तो अभी हम आपको ऊपर में लिखे थे बोर्ड पे, क्या लिखे थे, पेप्टाइड चेन था, ग्लाइकन चेन, ग्लाइकन था। तो ग्लाइकन में आपका दो प्रकार के थे, एक आपका था किस रूप में, ग्लाइकन जो था, एक था ग्लाइकन में एक नाम था और एक नाग था, दो आपका शुगर मॉलिक्यूल है। जबकि ये जो बीच में देखो शुगर मॉलिक्यूल का जो चेन है वो आपस में जुड़ा हुआ है किससे, पेप्टाइड चेन से। देखो इसमें भी गोल गोल जैसा आपको कुछ पीला जैसा गेंद जैसा रचना नजर आ रहा होगा, ये पेप्टाइड चेन है। पेप्टाइड चेन जो है ना, इसको क्या किए हुए, सबको आपस में जोड़े हुए है। किसको जोड़े हुए है, ग्लाइकन चेन को। देखो ये ग्लाइकन चेन है, ये हो गया नाग नाम नाम नाग नाग ना, नाम, ऐसे करके अल्टरनेट देखिए एक के बाद एक है, ठीक है। जिसको आपको नाम या जिसको नाग मानना है वो मान लो, हम यहाँ पर जो है ना उसको रिप्रेजेंट किए हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते तो हम आगे उसको जो है ना दिखाएं, उसके पहले हम थोड़ा सा दूसरा चीज हम फिर से आपको बात करते हैं, इस पे आ जाइए। करो जो अभी यहाँ पर लिखा हुआ है इसी को हम जो है ना उसको दिखाए हैं आपको स्लाइड में। अब हम जो है ना आगे बढ़ते हैं कि ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया होता है, वो ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया का सेल वॉल जो होता है ना उसमें अलग अलग मटेरियल्स होते हैं, ठीक है। किसी में कोई ज्यादा होता है, कोई कम होता है, किसी में कोई नहीं होता है। तो किसमें क्या होता है इसको लिख लेते हैं, और ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया भी आपको हम अभी दिखा देते हैं।
Pimetic acid. नहीं यार, बोले अभी हम लोग देख रहे थे कि जो केमिकल नेचर होता है सेल वाल का, पेप्टिडोग्लाइकन होता है, जिसमें आपको ग्लाइकन में बता दिए नाग और नाम था, है ना, और जो है नाम और नाग वो आपस में जुड़ा हुआ था पेप्टाइड चेन से। अभी देखे थे हम लोग फोटो में। नाम और नाग के अलावा जो पेप्टाइड चेन था वो ग्राम निगेटिव जो बैक्टीरिया है और ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है, दोनों में थोड़ा सा अंतर हो जाता है। ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में क्या देखा जाता है कि उसमें जो अमीनो एसिड है एल लाइसिन के रूप में है, एल एलेनिन के रूप में है, डी एलेनिन के रूप में होता है और डी ग्लूटामिक एसिड के रूप में होता है। जबकि अगर ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया का बात करें हम तो उसमें डापा होता है। डापा का पूरा नाम है di amino palmitic acid, di amino palmitic palmitic acid वो होता है, जो कि नहीं था किसमें, ग्राम पॉजिटिव में। और कौन होता है, एल एलेनिन होता है, ठीक है, डी एलेनिन होता है, डी ग्लूटामिक एसिड होता है। तो दोनों में अंतर कहां देख रहे हो आप? ग्राम पॉजिटिव में एल लाइसिन होता है, जबकि ग्राम निगेटिव में डापा होता है। बाकी सब के सब D alanine, D glutamic acid, L alanine दोनों में है, है ना। तो ये दोनों सेम है, ध्यान रखिएगा। ये दोनों जो है, सॉरी तीनों हैं, ये सेम है, तीनों में है, तीनों आपका जो है सो सेम है दोनों में। अंतर आपका जो है ना प्रमुख रूप से वो अंतर है डापा का और एल लाइसिन का। इसमें जो है ना एल लाइसिन होता है और इसमें कौन होता है, डाई एमिनो पाइमेटिक एसिड होता है। अब हम आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट आगे जब हम बढ़ेंगे तो यहां पर आ जाते हैं। में पहला पॉइंट है डिटरमाइन शेप। डिटरमाइन शेप में क्या होता है, एक स्ट्रॉन्ग एक स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चरल जो है ना वो सपोर्ट के रूप में ये काम करता है, जिससे क्या होता है फायदा, बैक्टीरिया जो है ना वो कोलैप्स नहीं हो पाता है या बस्ट नहीं हो पाता है, फटता नहीं है। या तो अंदर में अंदर में अगर मात्रा बढ़ जाए तो बस्ट हो सकता है, वो बस्ट नहीं होता है। और अगर बाहर से क्या हो जाए आ, आपका आ, जो है ना अंदर में मात्रा कम हो जाए साइटोप्लाज्म का तो क्या हो जाएगा, कोलैप्स हो जाएगा। तो कोलैप्सेशन से भी ये उसको बचाता है। प्लस ये आपका एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस देता है, ठीक है। और एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस के कारण जो है ना वो सेल वॉल में एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस ठीक नहीं है, यही ठीक है, डिटरमाइंड फंक्शन यही ठीक है, ठीक है ना, इतना ही रहने देते हैं। आ, वो तो ठीक नहीं है, पेनिसिलियम वगैरह फिर हमको पढ़ाना पड़ेगा, थोड़ा सा उसको नोट से अलग से अलग से कर देते हैं, नोट दे करते हैं, उसका सेल वॉल वगैरह कुछ परिवर्तन होता है और वो उसको बचाता है। तो फिलहाल केवल एक ही बात दिमाग में रखिएगा, कोई पूछेगा कि इसे सेल वॉल का क्या फंक्शन है तो केवल एक दिमाग में रखिएगा कि ये क्या करता है, डिफिनिट शेप देता है और उसको बचाता है कोलैप्स वगैरह से, है ना, बस्टिंग और कोलैप्सिंग से बचाता है। लेकिन हम यहाँ पर नोट एक बात थोड़ा सा बताना चाह रहे हैं, use of यूज़ ऑफ़ ऐसा हम फंक्शन तो आपको बता दिए थे, नोट पर थोड़ा सा आ रहे थे। नोट में आपको बताए थे कि इसका जब हम एंटीबायोटिक का कोई का यूज़ करते हैं, जैसे कि कॉमनली पेनिसिलिन पेनिसिलियम का यूज़ करते हैं या पेनिसिलिन का यूज़ करते हैं, पेनिसिलिन ना, पेनिसिलिन क्या लिख दिए हैं, पेनिसिलिन जो कि पेनिसिलियम कवक से निकाला जाता है, फंजाई से निकाला जाता है। पेनिसिलिन का जब हम यूज़ करते हैं तो पेनिसिलिन करता क्या है, सेल वाल को तोड़ देता है। किसके? बैक्टीरिया के सेल वाल को तोड़ देता है या बनने नहीं देता है। जब बैक्टीरिया के सेल वाल को बनने नहीं देगा तो क्या होगा, बैक्टीरिया का जो आपका अंदर का साइटोप्लाज्म है वो फट जाएगा पूरा, है ना। उसका जो सेल मेम्ब्रेन है वो बाहर, वो बाहर से, वो जो अंदर से जो फूल रहा है वो, वो सह नहीं पाएगा और फट जाएगा। तो जैसे ही सेल वाल नहीं बन पाएगा, बैक्टीरिया खत्म हो जाता है, वो नया बैक्टीरिया नहीं बन पाता है बॉडी में। इसलिए जब हमको कोई रोग हो जाता है बैक्टीरियल और पेनिसिलिन दवा खाते हैं तो हम ठीक हो जाते हैं। वो क्या करता है, आपके बॉडी के अंदर जो बैक्टीरिया घुसा हुआ था उसके ग्रोथ को, उसके अथी को रोकता है। ये क्या करता है, प्रिवेंट करता है किसको, क्रॉस ब्रिज बनने को। क्रॉस ब्रिज यहाँ पर बन रहा था, ये, ये क्रॉस ब्रिज बन रहा था यहाँ पर, है ना, पेप्टाइड क्रॉस ब्रिज, ब्रिज। अब उस क्रॉस ब्रिज को बनने से रोक देगा, पेप्टाइड क्रॉस ब्रिज को बनने से रोक देगा, हाँ, लाल से उसको हम काट दिए हैं। जैसे ही रोक देगा आपका ये जो सेल वाल वो कंप्लीट नहीं हो पाएगा, सेल वाल टूट जाएगा, और जब सेल वाल टूट जाएगा तो क्या हो जाएगा, तो ये बैक्टीरिया फट जाएगा, मर जाएगा। साथ ही साथ आपके पास भी एक इंजाइम है जो आपके बॉडी से निकलता है, उसका नाम है लाइसोजाइम। समानता हमारे टीयर में पाया जाता है, आँसू में या सलाइवा में। इसलिए हम आपको कई बार बोले हैं कि आपका जो आँसू है या आपका लार है वो एक बहुत बढ़िया एंटीबायोटिक भी है और एंटीसेप्टिक भी है। इसलिए वो आपके डिटॉल जो है, सेवलॉन जो है, उससे ज्यादा अच्छा जो है ना वो लिक्विड है कहीं कटने छटने में या इमरजेंसी में किसी घाव पर लगाने के लिए। घाव से अच्छा हम बोलेंगे कि किसी कट जाने पर जो आपका कहीं पर कट गया है, ब्लीडिंग हो रहा है, वहाँ पर लगाने के लिए सबसे बढ़िया जो है ना वो दवा के रूप में उसको लगाया जा सकता है। किसको? आँसू को या लार को, सिलाइवा को। क्यों भैया? तो सिलाइवा में लाइसोजाइम एंजाइम होता है। लाइसोजाइम एंजाइम क्या करता है, ये आपका पेप्टाइड जो चेन है उसको तोड़ देता है। ये जो आपका आपस में जुड़ा हुआ है इसको तोड़ देता है। जैसे ही पेप्टाइड चेन टूटेगा तो वो क्या होगा, वो सारा का सारा आपका ग्लाइकन चेन जो है ना एक दूसरे से अलग हो जाएगा। ये याद होगा, ये ग्लाइकन चेन है।
आपको पीछे बताए थे ग्लाइकन चेन चेन हाँ ग्लाइकन चेन तो ग्लाइकन चेन जो है ना एक दूसरे से अलग हो जाएगा। और आपका वो जो उसका आ, क्या था सेल था सेल वाल था सेल वाल कंप्लीट नहीं होगा और वो बैक्टीरिया मर जाएगा खत्म हो जाएगा। तो आपका लाइसोजाइम जो है वो भी एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक का काम करता है मतलब बैक्टीरिया को मारने का काम करता है। तो कहीं भी कट छट जाए वहाँ पर आप आराम से अपने लार को सलाइवा को लगा सकते हैं। लाइसिस कर देगा वो। नेक्स्ट है माइकोप्लाज्मा जो है ना वो एक्सेप्शन है प्रोकैरियोट्स में कि वो प्रोकैरियोट्स तो है लेकिन उसमें सेल वाल नहीं होता है। प्रोकैरियोट्स में सेल वाल नहीं होता है किसमें? माइकोप्लाज्मा में। हाँ उसमें केवल सेल मेम्ब्रेन होता है, सेल वाल नहीं होता है। ठीक है? तो लाइसोजाइम जो होता है, लाइसोजाइम जो होता है वो नेचुरल एंजाइम है, ध्यान रखिएगा, जो हमारे आँसू में, टीयर में और सलाइवा में पाया जाता है। और किस प्रकार से बैक्टीरिया को वो आप बैक्टीरिया से आपको बचाता है? तो बैक्टीरिया का सेल वाल को तोड़ देता है। किस प्रकार से? तो उसके ग्लाइकन चेन जो आपस में पेप्टाइड चेन से जुड़े होते हैं उनको एक दूसरे से तोड़ देता है और तोड़ने के कारण वो क्या होता है, वो आपका उसके ग्लाइकन चेन एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, सेल वाल टूट जाता है और बैक्टीरिया फट जाता है, मर जाता है, समाप्त हो जाता है। अब हम बात करते हैं सेल इन्वेलप का। इन्वेलप जो है ना वो स्ट्रक्चर था। सबसे पहला स्ट्रक्चर जो हम लोग देखे थे सेल मेम्ब्रेन का देखे थे और सेल मेम्ब्रेन में कुछ एक बात को बताए और आपको बोले कि इसके बारे में डिटेल से जो है ना वो स्टडी हम करेंगे किसमें, तो अब करेंगे यूकैरियोट्स में। थर्ड जो स्ट्रक्चर है उसका नाम है सेल इन्वेलप। सेकेंड जो देखे थे वो था आपका सेल वाल, ठीक है। तीसरा जो स्ट्रक्चर देखे थे उसका नाम था सेल वाल और थर्ड स्ट्रक्चर जो देख रहे हैं उसका नाम है सेल इन्वेलप। सेल इन्वेलप जो होता है वो three layered tightly bounded structure होता है। तीन लेयर का टाइट से एक, एक दूसरे से टाइटली बाउंडेड स्ट्रक्चर होता है और मुख्यतः ये पाया जाता है बैक्टीरिया में। इसमें जो तीन लेयर हैं उसमें सबसे अंदर का जो लेयर है उसका नाम है सेल मेम्ब्रेन। उसके बाद बीच का जो लेयर होता है उसका नाम है सेल वाल, जिसको अभी देखे हम, सेल मेम्ब्रेन और सेल वाल को देख लिए। तीसरा जो लेयर होता है उसका नाम है स्लाइम लेयर या कैप्सूल, ये आउटर लेयर होता है और समानता ये ग्लाइकोकैलिक्स होता है नेचर में, हाँ सुगरी होता है नेचर में। अब ये तीनों के तीनों जो है एक एक साथ मिलकर सिंगल प्रोटेक्टिव लेयर जैसा काम करता है। इसमें से प्रत्येक जो लेयर होता है वो अपना अपना अलग अलग फंक्शन देता है।
लेकिन तीनों मिलकर एक साथ एक यूनिट का काम करता है, एक यूनिट जैसा काम करता है। तो ये था सेल इन्वेलप के बारे में। तो अगर मान लीजिए कोई पूछेगा कि सेल इन्वेलप क्या है तो आप आराम से सेल इन्वेलप के बारे में यहाँ से बता दे सकते हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पर ग्लाइकोकैलिक्स का, चूंकि हमको वही जानना था तो नीचे एक सबहेडिंग शुरू करते हैं ग्लाइकोकैलिक्स। ग्लाइकोकैलिक्स जो है ना वो क्या था, आउटर मोस्ट है लेयर, किसमें, बैक्टीरिया में मुख्यतः। और ये जो है ना कह सकते हो कि सेल इन्वेलप में। केमिकल नेचर का अगर बात करें तो केमिकल नेचर इसका जो होता है वो म्यूकस होता है, पॉलीसेकेराइड्स होता है, हम्म, म्यूकस है या पॉलीसेकेराइड बोल सकते हैं हम, ने-, नेटा या खखार जैसा, कार्बोहाइड्रेट भी बोल सकते हो आप, पॉलीसेकेराइड मतलब कार्बोहाइड्रेट। और लेकिन कुछ एक, कुछ एक समय में ये, आ, या कुछ में ये प्रोटीन का भी बना होता है, प्रोटीन भी इसमें पाया जाता है। ये आपका इसका थिकनेस और कंपोजिशन जो होता है अलग अलग बैक्टीरिया में अलग अलग होता है, डिफर करता है। और ये क्या, इसका काम क्या है भाई, प्रोटेक्शन देना, किसको, सेल को, बैक्टीरिया सेल को जिसमें है, कौन सी से भाई, मैकेनिकल और केमिकल इंजुरी से, डैमेज से, है ना, कोई केमिकल से उसको बचाना है या फिर जो है ना वो चोट से बचाना है, ये काम आपका करता है ग्लाइकोकैलिक्स। अब ग्लाइकोकैलिक्स जो है ना अगर लूज रूप में हो, पानी अगर वहां पर होगा, लूज रूप में होगा तो उसको बोलते हैं स्लाइम लेयर। लेकिन ग्लाइकोकैलिक्स अगर हार्ड होगा तब उसको बोलते हैं क्या, कैप्सूल। तो थोड़ा सा हम यहाँ पर और इसको तोड़ते हैं और आगे बढ़ाते हैं। स्लाइम लेयर के बाद स्लाइम लेयर जो है वो एक प्रकार का लूज शीथ होता है, लूज एकदम बने सॉफ्ट जो है ना वो आपका लेयर होता है, जो कि ग्लाइकोकैलिक्स का एक टाइप है। इसका निर्माण समानता तब होता है जब पानी होता है, ठीक है, वाटर होता है। और पानी होने के कारण ये क्या होता है, चपचपा जैसा हो जाता है और ये बचाता है लॉस से, है ना, वाटर लॉस और न्यूट्रिएंट का जो लॉस होता है बैक्टीरिया से, उससे ये बचाता है उसको। जबकि कैप्सूल जो होता है, कैप्सूल जो होता है वो आपका स्लाइमी और स्टिकी होता है, गमी और स्टिकी होता है, वो आपका थिक होता है, ये हार्ड भी होता है। ये क्या करता है, बैक्टीरिया को प्रोटेक्ट करता है इंडोसाइटोसिस से, और तो और उसको हाइड करता है, बचाता है आपके इम्यून सिस्टम से। आपके शरीर में घुस जाए तो आपका इम्यून सिस्टम इसको क्या करेगा, डैमेज कर देगा ना, उससे इसको बचाता है। तो आपके मन में आएगा सर ये इंडोसाइटोसिस क्या है। अगर आ, ज्यादा अच्छा रहेगा इनगल्फिंग, हम बता देते हैं इनगल्फिंग बाई अमीबा, अमीबा वगैरह जो है इसको आराम से खा सकता था, खाता है, लेकिन चूंकि कैप्सूल जब रहता है ना तो उसको ये खा नहीं पाता है, उसको वो उसको निगलना पड़ता, उगलना पड़ता है, एक्सोसाइटोसिस करना पड़ता है, उसको बाहर निकाल देना पड़ता है, अंदर उसका वो नहीं ले पाता है, फूड वैक्यूल से अपना फूड वैक्यूल के अंदर नहीं ले पाएगा इसको, तो क्या करता है वो उसको फिर से उगल देता है। तो कैप्सूल जो है ना वो आपका बचाता है इसको इंडोसाइटोसिस से, नहीं तो क्या होता वो घुस जाता अमीबा के अंदर, अमीबा उसको पूरा डाइजेस्ट करके यूज कर लेता, तो यूज अप नहीं कर पाता है अगर कैप्सूल है तब। देख लेंगे वहां पर किसके बारे में, मीसोसोम वगैरह के बारे में आपको जो है ना वो सेल इनवेलप एकदम कंप्लीट हो गया, आप देख लीजिएगा उसमें। जहां तक है आ, सेल मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर वगैरह फ्लूइड मोज़ेक मॉडल से बताना वगैरह, तो उसको जो है ना हम आपको हम फिर बता देंगे, ठीक है। आगे खत्म करते हैं यहाँ पर आज का क्लास।